नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है वेरी मज़िदार वीडियो में विकॉस इस वीडियो में थारा भाई आपको ऐसी जानकरी बताएगा ऐसी जानकरी बताएगा किसी ने सुच्छी न होगी जैसे की दोस्तो 29 मार्च से लेके 14 अप्रेल तक हमारे गेम में रमदान इवेंट श्टार्ट होने वाला है सो रमदान इवेंट का इंटरफेस कैसा होगा इंटरफेस को कैसे कमप्लेट करना है रमदान इवेंट के दावरान कौन-कौन से फ्री के रिवर्ड समय मिलने वाले है एंड के रमदान स्पेशल हमें फ्री में दो गुली वाली सौटगन की स्किन मिलेगी रमदान इवेंट की सारे जानकरी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इतना ही नहीं दोस्तो ओभी 24 अपडेट के बाद हमारे गेम के अंदर जो जो इंट्रेस्टिंग से चेंजस होने वाले हैं उसके बारे में हमारे गेम में आने वाली अपकमिंग इवोगन, इवोगन के इवेंट, अप्रिल फुल के इवेंट जो जो 100% कनफर्म इवेंट आने वाले हैं उनके बारे में हमारे गेम में आने वाली निव अपडेट, फ्री फार की मस्त वाली मीम, आप लेगू के फनी कमेंट्स बोले तो यह वाला वीडियो गरदा उडा देने वाला ललन टाप चुमिस्वरी होने वाला है तो चलिए वीडियो को फटाक से सुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले अब में आपको ओवी फोटी फोर अपडेट के बाद हमारे गेम के अंदर जो जो चेंजेस होने वाले हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ सो चेंजेस नंबर पहला ये है कि जैसा कि आपको पता होगा जब गेम में 50 में से 40 बंदे बचे रहते हैं हम लोग चील हो करके खेलते हैं लेकिन जैसी 10, 5 और 2 बंदे बचते हैं गेम की सिरियसनेस बढ़ जाती है इसी चीज़ को फ्री फारवालों ने गेम में इंप्लिम फाइट फाई अलाइव करके इस तरह से फ्री फारवाले हमें बीच बीच में बताते रहेंगे कि बंदे कम हो रहे हैं लेकिन एक सेकेड़ चेंजेस नंबर दूसरा ये है कि जिस तरह से सोसल आइलेंड में किसी बंदे या बंदी के उपर टच करके ये जान सकते हैं कि उस का नाम क्या है उसकी गिल्ड कुनसी है साथी में उसे फ्रेंड रिक्वेश्ट भी सेंड कर सकते हैं एंड जो ड्रेस उसने पहना है कुनसी वेपन है कुनसा प्रोफाइल एरैवल एनिमेशन है यहां से देख सकते हैं साथी में उसे अपने विसलेश्ट में भी ले सकते हैं और तो और उसे इमोजी भी दिखा सकते हैं। इस तरह से OV44 अपडेट के बाद प्लेन के अंदर ये वाला चंजस होने वाला है। और तिसरा चंजस यह है कि फ्री फार वाले नेक्स्ट ओबी अपडेट में EO G18 प्लस EO Scar 2.0 को फाइनली पूरा तयार करने वाले हैं। एंड हमारे गेम में देने भी वाले हैं। तो चलो देख लेते हैं कि इन में क्या-क्या खासियत रहने वाली है। तो दोस्तो सबसे पहले हम देखेंगे EO Scar 2.0 के बारे में इस गन को लेवल 8 तक अपग्रेट करना पड़ेगा। तो जब ये गन हमारे पास आएगी लेवल 1 की इसमें हम लोग अपने हिसाब से कस्टम नेम चेंज कर सकते हैं। लेवल 2 पर किल एनाउस्मेंट अपग्रेट होगा। लेवल 3 पर ले जाने पर इलिमनेशन काउंट हमें देखेगा। हमने इस गन से कितने किल किये हैं हमें यहां से देखने पर पता लग जाएगा। लेवल 4 का करने पर हिट एफेक्ट अनलॉक होगा। साथ ही एबिलीटी अपग्रेट होगी डेमेज हो जाएगा डबल प्लस, रेटा फायर हो जाएगा सिंगल प्लस, रिलोड स्पीड हो जाएगी सिंगल माइनश। अगर ये वाली एबिलीटी पसंद नहीं आती तो पहली वाली जो E.O. इसकार है उसकी एबिलीटी हम लोग यहां लगा सकते हैं लेवल 5 का करने पर Elimination Effect, Firing Effect, साथ ही में Bullet Trail हमें मिलेगा लेवल 6 तक जाने पर New Look हमें मिलेगा, साथ ही में Abilities Unlock होगी अगर कोई बंदा Moving Position में है, इदर उदर घूम रहा है और हम इस E.O. इसकार से उसे डेमेज देंगे तब डेमेज जादा पड़ेगा, या पिर पहले वाली E.O. इसकार की Special Ability हम लोग यहां पर यहां पर Use कर सकते हैं एंड लेवल 7 तक जाने पर हमें Exclusive Emote मिलेगा, साथ ही में New Look मिलेगा एंड लाश्ट लेवल 8 तक जाने पर हमें तीन चीज मिलेगी पहला मिलेगा Final Sword का Animation, जब हम किसी गेम में Last Band को मारेंगे या टीम के Last Band को मारेंगे CS में, तब यह वाला Animation आएगा जो की Final Sword का Animation है साथी में Reload Effect आएगा, अगर हम इस गन को Reload करेंगे, तो इस तरह का जबरदस्ट Effect आने वाला है एंड इस्पेसल साउंड भी आने वाला है, ओरिजिनल साउंड इसकार गन का कुछ इस तरह से सुनाई देता है लेकिन इस गन का स्पेसल साउंड कुछ इस तरह से सुनाई देगा इसी तरह से दोस्तो, EO G18 भी आने वाली है, इसका नाम रहेगा Ultimate Achiever, जो की Achiever की थीम पर रहेगी इस गन को Level 7 तक अपगरेट करना पड़ेगा, बाकी आप लोग इसका Look, Ability, Effects वगेरा तो देखे रहोंगे कुछ इस तरह से ये EO G18 आनी वाली है, और EO Gun से मुझे याद आया तीन-चार दिन के बाद में हमारे गेम में EO Wallet Event का Rotation होने वाला है, अभी जो EO Wallet है ना वो जाने वाला है, ना EO Wallet आने वाला है इस तरह से EO Wallet Event का Rotation होने वाला है, एंड या रही बात Evolution Scar 2.0 की एंड EO G18 की, ये हमें नेक्स्ट OB44 अपडेट के बाद देखने मिलेंगे चलो आओ दोस्तो, अब मैं आपको मेरी मीम के पिटारे से Free Fire के मूल भूत अधिकार वाली मजिदार सी मीम दिखाने वाला हूँ फ्री फायर खेलना, हर दिन किंडर जो आए खाना, पॉकेट खर्चा 50 रुपया अरे ठीक है ठीक है फिर तुम जाओ जाओ, हो गया हो गया तो मेरा भाई लोग इस मीम को देखकर के मुझे बहुत हस्याई, मैंने 3-4 बार याली मीम को देखा हूँ भाई इसने मूल अधिकारों में फ्री फायर खेलना को लिखा है यार, सच्ची में भाई इसे मूल अधिकारों में रख देना चाहिए बाई दवे बताइए आपको ये वाली मीम केसी लगी, वीडियो में आगे बड़े उसके पहले अगर आपने भी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो गलत बात है और हाँ उन सभी का सुक्रिया जिनने इस वीडियो को सुरू मही लाइक कर दिया लेकिन जिन्नोंने लाइक नहीं किया है अपने पेरे-पेरे हातों से लाइक कर दीजेगा और अगर चैनल पर नहीं होंगे तो इसी अमेजिंग वीडियो डेली देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजेगा आओ दोस्तो फाइनली अब मैं आपको रमदान इवेंट के बारे में बतानी वाला हूँ रमदान इवेंट हमारे इंडियन सर्वर पर 29 मार्चस से लेकर के 14 अपरिल तक चलने वाला है तो सबसे पहले मैं आपको हमारे गेम में आने वाले 100% कनफरम पैड इवेंट के बारे में बता दीता हूँ तो सबसे पहला इवेंट है वाल रोयाल जिसमें 4 गलुआल की स्किन आने वाली है जिनमें में रहेगी रमदान की गलिश्टेनिंग नायट इश्टर वाली गलुआल की स्किन और और भी 3 गलुआल की स्किन साथ ही में आने वाली है सो मिश्ट्री शॉप हमारे गेम में 4 अप्रेल को आने वाला है देन 6 अप्रेल को गलिश्टेनिंग रोयाल आने वाला है जिसमें हमें 4 आइटम देखने मिलेंगे जो कि रमदान स्पेसल रहेंगे जिसमें पहला आइटम रहेगा Huge Fiest Emote जिसमें हमारा केरेक्टर समोसे समोसे खाने वाला है दूसरा रहेगा Camel Bundle तीसरा रहेगा Ramadan की Katana की Skin Glistening Day Star चौथा आइटम रहेगा Star Dusk Checker Mask हाला कि इस वाले Royal में हमें 30% Off All Spins में मिलेगा अब देखते हैं कि Free Fire वाले इस वाले Royal का Royal voucher क्या Free Fire वाले हमें Free में देते हैं या फिर नहीं देते बाकि दोस्तो Free Fire वाले Glistening Majesty Bundle का Giveaway भी करने वाले हैं रमदान Giveaway उसका नाम होगा और दोस्तो बात रही Free Reward की तो कल हमारे गेम में Special Interface आने वाला है जैसे Special Interface को हम लोग Open करेंगे हमें Mission से टोकन कलेक करनी पड़ेगी देन ये उट के उपर जो केली बैठी हुई है इसे चलाना पड़ेगा जब चलेंगे किलोमिटर वाई से जो Mission है ये Complete होते जाएंगे देन हमको Reward मिलते जाएंगे बाकी इस वाले Banner को देखने सैसा लग रहा है कि Free Fire वाले हमें Task Force Bundle Free में देने वाले हैं अब देखते हैं कि Free Fire वाले Male का Bundle Free में देते हैं कि Female का या पिर कौन सा वाला Bundle देते हैं एंडियार रही बात दो गुली वाली Shotgun की स्किन की तो अभी मैंने आपको जो इवेंट बताया पेड इवेंट और फ्री इवेंट इसमें हमको दो गुली वाली Shotgun की स्किन देखने नहीं मिली ना तो हो सकता है कि Free Fire वाले हमें रमदान Special ये जो दो गुली वाली Shotgun की स्किन है ये हमें फ्री में दे दे क्योंकि Maximum Server पर जहां पर भी रमदान इवेंट आया है वहाँ पर ये रमदान वाली दो गुली वाली Shotgun की स्किन फ्री में मिली है हाला कि इसी तरह कि दो गुली वाली Shotgun की स्किन वेपन माश्ट्री वाले मिसन से हमें फ्री में मिल रही है परंतो रमदान इस पेसल ये वाली भी दो गुली वाली Shotgun की स्किन फ्री में मिल जाएगी तब मजा आ जाएगा तो दोस्तो कल से ही रमदान इवेंट श्टार्ट होनी वाला है जैसे मुझे कोई और Free Rewards के बारे में पता चलेगा मैं आपको बता दूँगा लाइक ये देखो मीना सर्वर पर पास से लेके 8 अपरिल के बीच फ्री में 100 Magic Cube की फ्रेग्मेंट्स मिलेगी सो हो सकता है कि हमारे इंडियन सर्वर पर भी मिले अगर मुझे कनफरम जानकरी मिलेगी इससे रेलेटेड मैं आपको बता दूँगा वैसे मैंने Magic Cube के टॉपिक की उपर एक वीडियो बना दिया हूँ जिसमें मैं आपको ये बताया हूँ कि Magic Cube कप्री में मिल सकता है या फिर Magic Cube में कौन सा बंडल आएगा अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो जा करके देख लेना तो ये बस इस वाले वीडियो में इतना ही रखते हैं अगर आपको कोई सवाल होगा तो comment box में पूछ लेजिएगा मिलेंगे हम अगले वीडियो में तब तक आप लग अपना खयाल जरू रखिएगा